हाय फ्रेंड्स, अपने इस वीडियो में हम मैथ्स, जो आपका ntpc प्रीवियस ईयर के मैथ्स के क्वेश्चन चल रहे हैं पिछली परीक्षाओं में पूछे हुए, ये आपका 28/3/2016 के shift 3 में पूछा गया मैथ्स का पेपर होगा। इसमें आपके क्वेश्चंस होंगे, सारे क्वेश्चन नहीं हैं, कुछ क्वेश्चन बचे हैं। वीडियो लंबा ना होने की वजह से मैंने ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लिए हैं। और इसका नेक्स्ट पार्ट भी आ गया shift 3 का, तो चलिए शुरू करते हैं। और अभी तक channel ko subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, bell icon press krlijiye, जैसे आपको डेली नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मेरे इस चैनल पर आपको ntpc से रिलेटेड रीजनिंग का अलग से डेली वीडियो मिलेगा और उसमें जनरल नॉलेज का और मैथ्स का। तो पहला क्वेश्चन है कि 90 मीटर लंबी ट्रेन 15 मीटर पर सेकंड की चाल से 15 सेकंड में एक पुल को पार करती है, पुल की लंबाई बताइए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए, जब भी कोई ट्रेन किसी पुल को पार करती है तो वो जो ट्रेन होती है वो अपनी लंबाई और पुल की लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। तो वहाँ पे केवल पुल की लंबाई पूछा गया है तो वो एक सिंपल सा फार्मूला होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। वहाँ पे जो जो चीज़ आपको पता हो रख दीजिए, निकल आएगा। तो मैंने आपको ये क्वेश्चन आगे सॉल्व कर दिया है, देख लीजिए। चाल बराबर दूरी बटे समय फार्मूला होता है। ट्रेन पुल को पार कर रही है तो अपनी लंबाई और पुल की लंबाई के बराबर दूरी तय करेगी। यहाँ पुल की लंबाई पूछी गई है तो हम पुल की लंबाई को x मान लेंगे। अब देखिए, उसकी जो यहाँ पे दिया क्या गया है, पंद्रह किलो पंद्रह सेकेंड समय दिया गया है, तो समय का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटा चाल। तो समय हो गया 15 दिया गया है और यहाँ पे देखिए चाल उसकी 90 दी गई है, 90 मीटर। यहाँ पे x दी है पुल की और नीचे ये जो है चाल और अलग से 15 दी गई है। आप एक बार और देख लीजिए, 15 मीटर उसकी लंबाई दी गई है ट्रेन की, 15 मीटर पर सेकंड चाल दी गई है और 15 सेकंड उसको टाइम लगा है। तो यहाँ पे हमने फॉर्मूले में रखा कि समय बराबर दूरी बटे चाल। यहाँ पे दूरी जो होगी वो अपनी लंबाई और पुल की लंबाई दोनों के बराबर होगी। इसको यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे जो 90 प्लस एक्स आ जाएगा, यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा जाके 225 और इक्वल टू 90 प्लस एक्स। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या निकालेंगे, इसको इसमें माइनस कर देंगे तो 135 मीटर आ जाएगी एक्स की वैल्यू, तो वो आपका पुल की लंबाई हो जाएगी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यदि नंबर तीन एक्स सेवन सॉरी नंबर दिए गए हैं three six seven eleven x fifteen nineteen twenty twenty five and twenty eight आरोही क्रम में है और इनकी माध्यिका दी गई, एक्स की वैल्यू निकालनी है। बहुत इजी है, पहले इनको हमको आरोही क्रम में लिखना ही होता है, इन्होंने ऑलरेडी दे रखा है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है ये देख लीजिए कि माध्यिका निकालने का फॉर्मूला होता है एन बाई टूवां पद plus N by two plus वनवा पद बाई टू। तो यहाँ पे एन क्या होते हैं, जितने टोटल नंबर हों। तो टोटल नंबर अगर आप देखेंगे तो टोटल नंबर कितने हैं देख लीजिए, one two three four five six seven eight nine and ten, ten number पूरे हैं।
तो यहाँ पे टेन बाई टू फाइव आ जाएगा, ten by two plus one ये हो जाएगा, एनवा पूरा पद हो जाएगा बाई टू, तो फाइव और सिक्स मिलके हो जाएंगे ग्यारहवां पद, ग्यारहवां पद बटे दो इसका आंसर आना चाहिए। सॉरी मैंने बोल दिया ग्यारहवां पद, इनको जोड़ते नहीं क्योंकि ये अलग अलग होते हैं। इसको यहाँ पे देख लीजिएगा पद, पांचवा पद प्लस छठा पद, तो पांचवा पद जो है आपका वो एक्स है और छठा पद जो है वो पंद्रह है और बटे टू हो जाएगा, और इसकी पूरी माध्यिका तेरह दी गई है, तो तेरह बराबर हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह बाई टू, इस तेरह का मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा और यहाँ से माइनस का फिफ्टीन हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू इलेवन आ जाएगी। तो इसकी माध्यिका कितनी हो जाएगी, इलेवन हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसको सॉल्व करना है। यहाँ पे लिखा है three multiply under root square root one hundred twenty one, three sixty one और फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन और थर्टी सिक्स। तो ये बहुत ईजी है। देखिए one twenty nine, one twenty one का जो होता है वो स्क्वायर इलेवन होता है, तो इस, इसको हमने सॉल्व किया है। आगे देखिए आप, ये देखिए इस तरीके का क्वेश्चन दिया है, तो थ्री इंटू इलेवन हो जाएगा, माइनस ये नाइनटीन का होता है, ये ट्वेंटी थ्री का होता है, यहाँ पे टू प्लस का टू इंटू सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टी थ्री माइनस का नाइनटीन, ट्वेंटी थ्री प्लस का ट्वेल्व आ जाएगा, और सॉल्व करने पर ऊपर सब्ट्रैक्ट करने पे आ जाएगा फोर्टीन बाई थर्टी फाइव, इसे सेवन से डिवाइड कर देंगे, सेवन टू जा सेवन फाइव जा, तो टू अपॉन फाइव इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो right answer two upon five ये आपको दिया गया है, two point five D number option correct है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, समलंब एक चतुर्भुज है जिसकी, देखिए समलंब तो सभी को पता होगा क्या होता है, ऑप्शन दिया गया सभी भुजा एक समान होती नहीं, विपरीत भुजा एक समान होती नहीं, समांतर विपरीत भुजाओं के दो जोड़े होते हैं नो, समांतर विपरीत भुजाओं का एक जोड़ा होता है। समांतर जो भुजाएं होती विपरीत भुजाओं का क्या होता है, एक जोड़ा होता है। इसका right answer option number D हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सिंपल सा है, इसको सॉल्व करना है, y plus one upon three plus y plus two upon five is equal to three. तो इसको सॉल्व कर लीजिए। करते क्या है, देखिए एलसीएम लेते हैं, थ्री फाइव का एलसीएम, तो ना एलसीएम लेके इसको क्या किया करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई इसमें करिए करिए, तो ये हो जाएगा फाइव वाई प्लस का फाइव और इधर इसे करेंगे तो हो जाएगा थ्री वाई प्लस का सिक्स और इक्वल टू यहाँ दोनों का थ्री फाइव फिफ्टीन और फिफ्टीन का उधर करेंगे जाके तो यहाँ फोर्टी फाइव सॉल्व करने पे आएगा। तो ये three y five y add कर देंगे तो हो जाएगा एट वाई और यहाँ पे फाइव और प्लस सिक्स हो जाएगा इलेवन, जिसको हम फोर्टी फाइव में उधर सब्ट्रैक्ट करेंगे जाके तो आ जाएगा एट वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा थर्टी फोर। ये देखिए सॉल्व किया है मैंने इसको, देखिए यहाँ पे ये क्रॉस मल्टीप्लाई करके इससे सॉल्व किया, यहाँ पे y की वैल्यू आ गई थर्टी फोर बाई एट, इसको सब्ट्रैक्ट डिवाइड करेंगे तो इतना आंसर आपका आ जाएगा फोर पॉइंट टू फाइव, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, एक क्वेश्चन है कि एक दुकानदार है वो दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत की दो, यहाँ पे दो लिखा है देख लीजिएगा, दो अनुक्रमिक छूट देता है और अपने उत्पाद के लिए एक सौ आठ रुपये पाता है, इसका वास्तविक मूल्य क्या होगा। तो वास्तविक मूल्य का बिल्कुल फार्मूला होता है, उल्टा करके उसके मेन में मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये वास्तविक मूल्य का फार्मूला होता है, सभी को पता होगा। क्या होता है कि वास्तविक मूल्य जब भी निकालना हो तो जितने में बेच रहा हो, पहले में उसको बीस परसेंट की हानि हो रही है तो उसका उल्टा कर देते हैं, सौ बटे अस्सी कर देते हैं, क्रय मूल्य ऊपर रहता है, नीचे ये हानि सौ बटे अस्सी और यहाँ पे सौ बटे नब्बे कर दिया क्योंकि ऊपर दूसरे में दस है। इसको सॉल्व करिए, जीरो जीरो कट करिए, यहाँ पे दो जीरो कट करिए और इसको जब पूरा सॉल्व आप करेंगे तो वन हंड्रेड फिफ्टी इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर वन हंड्रेड फिफ्टी आएगा। यहाँ पे देखिए बीस परसेंट था तो बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, अस्सी, अस्सी निकालते हैं तो इसको जस्ट उल्टा कर देंगे, इसका क्या होता है नब्बे बटे सौ, तो इसका इसको उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देते हैं वास्तविक मूल्य निकालने में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि पाँच किलो चीनी जिसका जिसका क्रय मूल्य पचास पचहत्तर रुपये है तथा दस किलो एक अन्य किस्म की चीनी जिसका मूल्य एक सौ अस्सी रुपये है, इनको आपस में मिश्रित किया जाता है तो तीन सौ रुपये में बेच दिया जाता है, तो लाभ प्रतिशत बताना है। अगर हमको लाभ प्रतिशत निकालना होता है तो हमको लाभ पता होना चाहिए, क्रय मूल्य पता होना चाहिए, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, ये चीज़ होती है। तो हमको सबसे पहले क्रय मूल्य पता करना है। तो पाँच किलो चीनी जिसका मूल्य पचहत्तर रुपये है तो एक तो पचहत्तर रुपये ये हमको मिल गए, साथ में हमको दस किलो चीनी जिसका एक सौ अस्सी मूल्य है तो पचहत्तर और अगर अस्सी एक सौ अस्सी को जोड़ देते हैं तो वो टोटल हमारा क्या निकल आएगा, सी पी, और एस पी उसका दिया है उसने तीन सौ, मैंने सॉल्व किया, आगे देखिएगा। सी पी ले लिया पचहत्तर प्लस एक सौ इक्कीस two two hundred fifty five, S P उसने ऑलरेडी तीन सौ दे रखा है तो यहाँ से प्रॉफिट निकालेंगे, S P minus C P करके फोर्टी फाइव आएगा। प्रॉफिट परसेंटेज निकालने के लिए क्या करते हैं, profit upon C P multiply सौ, तो forty five multi upon two hundred fifty five को डिवाइड करेंगे और सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको फाइव से कर लेंगे, फाइव नाइन जा और यहाँ पे फाइव फाइव जा वन, यहाँ इक्यावन ये से आ जाएगा, थ्री से करेंगे थ्री अपॉन सेवनटीन आ जाएगा, तो थ्री हंड्रेड अपॉन सेवनटीन को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा one seven point six five percentage, इसे आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दो दिन देखिए मेरा मेन मोटो है कि आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करना, उसका क्विक आंसर बताना। अब इतनी मैं जल्दी इसलिए बता रहा हूँ जैसे आपका कम समय में आपको एक Practice set हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दो धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल two three hundred seventy five है, जब एक संख्या को दूसरी संख्या से विभाजित किया जाता है तो पाँच तीन बचता है, सबसे छोटी संख्या पता लगाइए। ये क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं कि एक संख्या को दूसरी संख्या से भाग देने पर इतना बचता है, तो मतलब कोई जो बचता है वो फाइव बाई तीन है, तो यही वो दो संख्याएँ होती हैं, इनको पता होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये गुणनफल देता है तो इन संख्याओं को क्या होता है, इसकी ट्रिक यही होती है कि पाँच तीन है अगर ये दोनों संख्याएं भाग करने पे, तो यही दोनों संख्याएँ होंगी, तो पाँच प्लस तीन होती हैं, इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं, पंद्रह आता है और पंद्रह को किसके बराबर कर देते हैं, पंद्रह को जो उसका गुणनफल दिया हो तीन सौ पचहत्तर। लेकिन एक चीज़ ये होती है कि जब हम पंद्रह को इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे x दोनों क्या होता है, स्क्वायर के साथ में लेते हैं, एक्स स्क्वायर के साथ में ऐसे लेंगे तीन सौ पचहत्तर। तो यहाँ से इसकी वैल्यू पच्चीस निकालेंगे तो x की वैल्यू आएगी पाँच। तो एक संख्या मेरी हो जाएगी, क्या दी थी, दो संख्याएं मुझे दी थी जैसे पाँच और तीन, तो एक संख्या मेरी पाँच इंटू पाँच पच्चीस हो जाएगी, एक संख्या पाँच इंटू तीन मतलब पंद्रह हो जाएगी। तो छोटी संख्या पूछी पंद्रह, इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन इसका तरीका एक और होता है कि वो दो धनात्मक पूर्णांक मैंने एक्स वाई मान लिए, तो एक्स वाई का पाँच और तीन है रेशियो, इसका मल्टीप्लाई एक्स वाई है, रेशियो इनका मैंने माना पाँच एक्स और तीन एक्स मान लिया करिए। इनको दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर को थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव के बराबर करेंगे तो यहाँ पच्चीस पाँच एक्स की वैल्यू पाँच आ जाएगी। तो यहाँ पे एक एक्स की वैल्यू आएगी पच्चीस, वाई की वैल्यू आएगी पंद्रह, तो पंद्रह छोटी संख्या पूछ रहा है तो वही पंद्रह आंसर इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये सिंपल सा क्वेश्चन है कि इसको इससे डिवाइड करने पर कितना आना चाहिए। तो आपको पता है जब यहाँ से मैं दो जीरो सब्ट्रैक्ट हटाऊंगा तो ये वाला जो पॉइंट है दो नंबर पहले आ जाएगा, तो हो जाएगा zero point point zero eight two five और नीचे क्या हो जाएगा ओनली फाइव। इसको जब डिवाइड करेंगे तो पहले जीरो ही लगा लेंगे और फिर कितना जाएगा सोलह टाइम में जाएगा, क्योंकि सोलह पंची अस्सी है, दो बजेगा तो पाँच टाइम में जाएगा, तो zero point zero one six five इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सॉरी ये वाला आंसर नहीं होगा, ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं, इसको सॉल्व भी किया होगा मैंने। हाँ ये देखिए सॉल्व करके दिखा दिया है मैंने, आप इसको देख लीजिएगा। चलें क्वेश्चन देखते हैं अगला क्या पूछा गया था। ए और बी के वेतन का योग पच्चीस हज़ार रुपये है, वे अपने वेतन का पचहत्तर प्रतिशत खर्च करते हैं, उनकी बचत का अनुपात चौदह ग्यारह है, तो रुपये उनके वेतन का पता लगाइए। देखिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा अगर आप इससे फार्मूले से करते हैं या किस तरीके से करते हैं थोड़ा टाइम लगता है। इसमें बहुत मेन चीज़ है ऑप्शन को पकड़ना। पहला ऑप्शन दिया गया है कि उनका जो वेतन है वो पंद्रह हज़ार और दस हज़ार है, तो इनको जोड़ने पर कितना आ रहा है, इनको जोड़ने पर बिल्कुल आ रहा है पच्चीस हज़ार, मतलब ये ऑप्शन ले सकते हैं। लेकिन उसने क्या कहा है पचहत्तर परसेंट खर्च करते हैं, तो अगर मैं पंद्रह हज़ार एक का वेतन है वो पचहत्तर परसेंट खर्चा कर रहा है तो बचाएगा कितना, पच्चीस परसेंट बचाएगा। तो पंद्रह हज़ार का पच्चीस परसेंट बचाएगा, पूरा मत करिएगा आप, ये सौ सौ जीरो कट जाएंगे, तो यहाँ पे डेढ़ सौ इंटू पच्चीस बनेगा। अब उसी तरीके से क्या होगा, तो मतलब एक आपका जो बचत का रेशियो बनेगा वो डेढ़ सौ इंटू ऐसे पच्चीस बनेगा, और दूसरा वाला दस हज़ार करेंगे तब भी तीन जीरो कट जाएंगे, तो दस इंटू क्या बनेगा, सौ इंटू पच्चीस बनेगा जाके, तो ये पच्चीस पच्चीस कट जाएगा, जीरो जीरो कट जाएगा, मतलब पंद्रह बटे दस आएगा, तो चौदह ग्यारह रेशियो बन ही नहीं पाएगा, है ना।
तो उसी तरीके से चौदह ग्यारह में क्या कर लेंगे कि चौदह जैसे चौदह हज़ार है उसकी, उसका पच्चीस परसेंट वो सॉल्व कर रहा है, तो ये क्या करेंगे, ये दो जीरो काटेंगे तो यहाँ पे एक सौ चालीस इंटू पच्चीस आएगा, और दूसरा वाला जब ग्यारह हज़ार लेंगे तो वो एक सौ दस इंटू पच्चीस आएगा। इनका रेशियो अगर चौदह ग्यारह आ रहा है तो मतलब सही ऑप्शन है, तो ये एक पच्चीस पच्चीस कटेगा, दो दो जीरो कटेंगे, तो चौदह ग्यारह तो रेशियो आ रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। आपको मैंने ये बता दिया, देखिए ऑप्शन मैंने बी उठाया कि चौदह हज़ार का पच्चीस परसेंट, तो ये आया सीधे सीधे एक सौ चालीस बटे पच्चीस, और यही ग्यारह हज़ार का अगर पच्चीस परसेंट निकालेंगे, सौ सौ तो नीचे कटे जाएंगे, तो एक सौ ये पच्चीस चौदह ग्यारह आया। तो ऑप्शन से ज़्यादा इजी होते हैं ये क्वेश्चन। तो चौदह हज़ार ग्यारह हज़ार उनके। अगला क्वेश्चन क्या है, एक परीक्षा में पच्चीस सवाल किए हैं, प्रत्येक सही जवाब के लिए चार अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत जवाब के लिए दो काट लिए जाते हैं। यह सीमा ने सत्तर अंक प्राप्त किए तो उनके कितने सवाल सही हुए। अब ये भी देखिए सवाल कैसे लगाते हैं, ये भी सवाल हम लगाते हैं ऑप्शन से। कितने सवाल सही हुए मतलब सही वाले का ऑप्शन दिया होगा, अगर दस उसके सही होते तो उसको चालीस नंबर मिल जाते, सही नंबर मिलते चालीस, क्योंकि एक सही के लिए चार मिल रहे हैं, तो अगर दस सही हैं तो दस गलत भी तो हुए होंगे, क्योंकि टोटल तो बीस ही क्वेश्चन है, आई थिंक टोटल बीस है, नहीं टोटल पच्चीस है। तो सही क्या है, अगर सही के लिए चालीस उससे मिल गए दस के लिए, तो पंद्रह के लिए दो अंक कट रहे हैं तीस, मतलब तीस तो इससे सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, बचेंगे दस, लेकिन वो तो सत्तर नंबर लेके आ गई, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन पंद्रह है, मतलब सही पंद्रह है, तो पंद्रह अगर सही है तो पंद्रह चौको साठ, अब ये साठ ही आ रहा है तो इसमें अब अब जो माइनस वाला होगा घटेगा तो सत्तर तो आएगा ही नहीं, तो दूसरा ऑप्शन अपने मन से कट गया। ये देख लीजिए अगर बीस सवाल उसके सही हैं तो बीस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो अस्सी तो उसके सही सही नंबर मिले होंगे। अब उसने पाँच गलत किए होंगे तो फाइव टू जा टेन, टेन उसके नंबर कट जाएंगे, तो दस अस्सी में से जब दस कट जाएंगे तो सत्तर ही तो बचेंगे, और वो सत्तर ही नंबर लेके तो आई थी। तो करेक्ट इसका इसका क्या हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन से लगा लीजिए आप, ऑप्शन से ही ज़्यादा सवाल किया करिए, ऑप्शन से जो सवाल जल्दी हो जाए बिल्कुल उनको ऑप्शन से करिए। ये देखिए मैंने पूरा इस तरीके से आपको लगा दिया है, पच्चीस सही दस सही, इस तरीके से देखिए दूसरा ऑप्शन जब मैंने चेक किया, ये सारे ऑप्शन मैंने चेक करके आपको बता दिए। तीसरा वाला ऑप्शन देखिए चेक किया कि सही के अस्सी मिले, गलत के दस मिले, घटाया तो सत्तर आ गया, तो इसका सही ऑप्शन बीस हो जाएगा, मतलब सही आंसर बीस हो जाएगा। अब एक क्वेश्चन देखिए दिया गया है, निर्देश दिए गए कि पैंतीस से सैंतीस निम्नलिखित तालिका का अध्ययन कर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। इसमें बताया ये है कि जीरो से दस प्राप्तांक के जो बच्चे हैं, जीरो से दस नंबर जिनके आए हैं उनकी संख्या पाँच है, ग्यारह से बीस नंबर जिनके आए उनकी संख्या नौ है। तो बस इस पर क्वेश्चन पूछा गया। पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थियों ने अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त किए। तो पहले तो हमको ये टोटल विद्यार्थी पता होने चाहिए कितने हैं। तो पाँच नौ तेरह, सॉरी पाँच नौ चौदह, चौदह छः बीस, दस तीस, और तीस बीस पचास बावन, बावन छः अट्ठावन, दस अठहत्तर, अठहत्तर और अट्ठारह कितना हो जाएगा, अठहत्तर अट्ठारह छियासी छियानवे, छियानवे सत्तानवे एक सौ सात, एक सौ सात और ये दस पूरा मिला करके आपका तेरह मिला करके हो जाएगा एक सौ बीस। टोटल विद्यार्थी आपके एक सौ बीस हैं। अब उसमें अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक वाले पूछ रहा है, तो अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक कहाँ मिले हैं? ये देखिए अस्सी से नब्बे, इक्यासी से नब्बे कितने बच्चों को अंक मिले हैं? चार, और इक्यानवे से सौ सात, सात बच्चों ने एक सौ बीस में से सात बच्चों ने क्या किया है, अस्सी परसेंट से ज़्यादा नंबर प्राप्त किए। तो ये जीरो कटा, ये जीरो कटा। अब इसको आप सॉल्व करिएगा, मैंने आगे सारा सॉल्व करके आपको दिखा दिया है, देख लीजिएगा। सात बच्चे 120 में से 80 से ज़्यादा अंक प्राप्त करके आए हैं, इसको इन्होंने सॉल्व किया तो सत्तर बटे बारह आया, फाइव पॉइंट एट आ जाएगा लगभग में। चलें अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया है। दूसरा क्वेश्चन इसी में पूछ दिया गया है, यदि उत्तीर्ण, हाँ यदि उत्तीर्ण प्रतिशत इकतालीस हो तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए? मतलब पास होना मार्किंग इकतालीस है तो अनुत्तीर्ण वही तो होंगे जितने इकतालीस से कम लाए होंगे। तो इकतालीस तो यहाँ से स्टार्ट हुआ है, तो इसके पहले बाईस, सोलह, नौ, पाँच इतने विद्यार्थी सब मिला करके क्या हुए अनुत्तीर्ण हुए, तो उनको सबको जोड़ के एक सौ बीस से भाग करके सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इकतालीस से कम आए इतने बच्चे, मतलब टोटल बावन, एक सौ बीस में बावन बच्चों ने फेल हो गए। तो इसका जब हमने निकाला परसेंटेज तो वो कितना आया forty three point three three ऐसे आएगा। तो आपको फोर्टी थ्री ऑप्शन में दिया है तो फोर्टी थ्री बिल्कुल इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये वाला। ठीक, लास्ट देख लीजिए, उन विद्यार्थियों का प्रतिशत क्या है जिन्होंने इकतालीस से सत्तर प्रतिशत के बीच अंक प्राप्त किए। तो इकतालीस से सत्तर देखते कहाँ है, ये देखिए इकतालीस से पचास, इक्यावन से साठ, इकसठ, तो इतने बच्चों ने एक सौ बीस में इकतालीस से सत्तर के बीच में अंक प्राप्त किए। तो बाईस, छब्बीस, अट्ठारह, बाईस, छब्बीस, अट्ठारह को हम जोड़ेंगे, पचपन बच्चों ने एक सौ बीस में प्राप्त किए, सौ से मल्टीप्लाई किया, दो सौ पचहत्तर बटे छः, तो लगभग इतना आंसर इसका आ जाएगा। ठीक है, आप करिएगा, इसी तरीके से क्वेश्चन होते ही हैं। उस मूलधन का पता लगाइए जो साधारण ब्याज की आठ प्रतिशत वार्षिक दर से नौ महीने में एक हज़ार रुपये हो जाता है। हमको मूलधन बताना है, मिश्रधन दिया है, रेट दी है, समय दिया है। ठीक, देख लेते हैं। रेट आठ परसेंट दी है, समय नाइन बाई ट्वेल्व दिया है क्योंकि महीने में दिया था, और जो मूल वो दिया है मिश्रधन वो एक वन थाउजेंड रुपये दिया है। तो फार्मूला क्या होता है कि ए बराबर पी प्लस एस आई होता है, तो ए की जगह वन थाउजेंड रखा, पी की जगह पी रखा, एस आई का फार्मूला क्या होता है P R T by hundred, तो पी की जगह पी, आर की जगह एट और टी की जगह टी बाई ट्वेल्व और हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से पी की वैल्यू निकाल लीजिए, तो पी की वैल्यू यहाँ कितनी आ जाएगी nine four three point three nine, तो यहाँ फोर जीरो आएगी, लेकिन ऑप्शन में फोर जीरो नहीं दिया है तो बढ़ता जाएगा, तो लगभग nine four three point three nine इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये आपका जो ऑप्शन है तीसरा नंबर नाइन फोर थ्री पॉइंट, ये बिल्कुल ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि ये थ्री नाइन आ रहा है तो चालीस में ऑप्शन दिए तो चालीस वाला सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देते हैं, cosec theta multiply tan theta divided by cos theta का फॉर्म वैल्यू क्या होगी। कॉसेक थीटा क्या होता है वन अपॉन साइन थीटा, और टेन थीटा क्या होता है sine theta upon cos theta, और डिवाइड में एक बटे कॉस थीटा, तो नीचे एक बटे कॉस थीटा हो जाएगा, साइन साइन कट जाएगा, एक बटे कॉस थीटा एक बटे कॉस थीटा, तो ऑप्शन आ जाएगा एक बटे कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये इसका एक बटे कॉस स्क्वायर थीटा हो जाए, ये देखिए यहाँ पे लगा है, बस इसको देख लीजिए। ठीक है, हाँ चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया है उसका परिमाप ज्ञात कीजिए। तो समबाहु त्रिभुज का पहले फार्मूला पता होना चाहिए उसके क्षेत्रफल का, three by four A square होता है, तो इसको इसके इक्वल करेंगे। देखिए मैंने लगा दिया, देख लीजिए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया है चौबीस रूट तीन, फार्मूला क्या होता है root three by four A square, तीन से इसको काटा तो रूट थ्री कट गया, तो ए स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो छियानवे हो गया जाके, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सोलह छक्का छियानवे होता है, सोलह का तो स्क्वायर चार हो जाएगा, फोर रूट सिक्स, ये इसकी एक भुजा आ गई। अब परिमाप बताना है तो परिमाप का फार्मूला होता है थ्री ए, ए की जगह फोर रूट सिक्स लिख देंगे, तो ट्वेल्व रूट सिक्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये ऑप्शन देख लीजिए इसमें है, ये इसका right answer D number option हो जाएगा, लेकिन डी कहाँ है, दो में है, तो ये वाला सही मानेंगे। अगला देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन आया है इसमें। अंकिता 40 मीटर लंबाई और चाल तीस मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार खेत के कोने में खड़ी है।
तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि अंकिता 40 मीटर लंबाई और 30 मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार खेत के कोने में खड़ी है। अंकिता केवल विकर्ण के साथ दौड़ती है और प्रारंभिक बिंदु पर वापस आ जाती है, तो अंकिता द्वारा कुल कितनी दूरी तय की गई? तो इसमें कुछ नहीं, विकर्ण की वैल्यू निकालनी है बस। देखिए उसकी लंबाई दी गई है, चौड़ाई दी गई है, तो पाइथागोरस प्रमेय से हम क्या लगाएंगे, 440 का स्क्वायर करेंगे 1600, 30 का स्क्वायर करेंगे 900, जोड़ेंगे 2500, उसका अंडर रूट करेंगे तो 50 आंसर आ जाएगा इसका विकर्ण। अब जो कुल दूरी तय करेगी तो पचास केवल विकर्ण पे दौड़ती है, तो ऐसे विकर्ण पे दौड़ेगी केवल, और विकर्ण पे दौड़ के पुनः वापस आएगी तो क्या होगा, कुल दूरी पचास इंटू टू मतलब सौ मीटर की दूरी वो तय करेगी, इसका आंसर सौ मीटर आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि एक रहने वाले फ्लैट की कीमत प्रत्येक वर्ष पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होती है, यदि वर्तमान कीमत उसको दी गई है रुपए तो दो वर्ष के बाद बताना। तो क्या करते हैं इसमें कुछ नहीं करते हैं, बस उसमें क्या करते हैं पंद्रह वर्ष की वृद्धि हो रही तो एक सौ पंद्रह इंटू सौ, एक सौ पंद्रह इंटू सौ दो बार कर देंगे। आप इसको सॉल्व करिएगा, मैंने देखिए जीरो जीरो काट दिए है, यहाँ पे देखिए सारे कितने चार जीरो ये कट हो गए हैं। अब एक सौ पंद्रह इंटू एक सौ पंद्रह करना थोड़ा सा कठिन था, मैंने सौ प्लस पंद्रह कर लिया, पंद्रह का सौ में किया तो ये आया, इस पंद्रह का एक सौ पंद्रह में किया ये आया। ठीक है, इन दोनों को जोड़ दिया और छः हज़ार से मल्टीप्लाई कर दिया, seven nine three five triple zero इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक आदमी चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तीन घंटे चलता है और समान दूरी पर वापस सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ कर आता है, दौड़ने में उसके द्वारा लिया गया समय ज्ञात कीजिए। अब देखिए यहाँ पे एक क्लू मिल रहा है कि समान दूरी तय करता है, तो पहले हमको दूरी पता होनी चाहिए। अगर एक व्यक्ति है वो चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चला, मतलब एक घंटे में चार किलोमीटर जा रहा है, तो तीन घंटे में कितना जाएगा, बारह किलोमीटर जाएगा। तो दूरी कितनी है, बारह किलोमीटर है। अब यही दूरी दोबारा लौट कर वापस आता है तो बारह ही दूरी सोलह टाइम में वापस आएगा, तो चार तीन बारह, चार चौको सोलह, लेकिन ये मिनट में है, घंटे में, तो इसको मिनट में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, चार तीन बटे चार इंटू साठ कर लेंगे तो यहाँ पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह से पैंतालीस को कितना टाइम लगेगा, पैंतालीस मिनट उसका समय लगेगा, यह इसका आंसर हो जाएगा।
बहुत इजी क्वेश्चन ntpc में पूछे जाते हैं, बिल्कुल हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। थोड़ी सी क्या होगी, लैंग्वेज बड़ी होगी, जिसको देखकर शायद आपको लगे कि क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन क्वेश्चन ntpc में जितने भी सेट मैंने देखे बहुत ही इजी क्वेश्चन आते हैं। ये देखिए मैंने लगा दिया चार किलोमीटर प्रति घंटा, एक घंटे में चार किलोमीटर, तीन घंटे में बारह किलोमीटर, दौड़ कर आने में लगा समय बारह बटे सोलह, तीन बटे चार इंटू साठ, पैंतालीस मिनट का टाइम लग जाएगा। अब दिया गया है एक सौ अट्ठानवे और अठहत्तर का एच सी एफ बताइए। तो एक एच सी एफ का तरीका क्या होता है कि इन दोनों का हम्म, क्या करो, डिफरेंस निकाल लो। तो डिफरेंस कितना हो जाएगा, डिफरेंस इसका निकल आएगा एक सौ बीस। अब एक सौ बीस का कोई भी मल्टीपल अगर ऑप्शन में है तो वही उसका क्या हो जाएगा, वही उसका एच सी एफ हो जाएगा। तो आठ छः नौ सात दिया है तो एक सौ बीस का एच सी एफ क्या होगा, मल्टीपल छः होता तो यही हो जाएगा। लेकिन मैंने इस तरीके से भी आपको बता दिया, अठहत्तर को एक सौ अट्ठानवे से भाग किए दो बार में जाएगा, फिर बयालीस को अठहत्तर से करिए, तो इस तरीके से करके आपको लास्ट जो बचता है वही आपका क्या होता है, एच सी एफ हो जाता है। तो इसका राइट आंसर एच सी एफ सिक्स हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित जानकारी का अध्ययन कर नीचे दिए गए उत्तर सत्तर व्यक्तियों की किसी पार्टी में बावन अंग्रेजी बोल सकते हैं, छब्बीस फ्रेंच बोल सकते हैं। कल देखिए Practice set में सेम यही क्वेश्चन पूछा गया था पहली शिफ्ट में भी, तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, आप देख लीजिएगा। कितने व्यक्ति सिर्फ अंग्रेजी बोल सकते हैं। अब भैया सत्तर व्यक्ति टोटल हैं और उसमें से क्या कर रहे हैं कि कितने व्यक्ति सिर्फ क्या पूछा गया है पहला, कितने व्यक्ति सिर्फ अंग्रेजी बोल सकते हैं। मैंने सारे क्वेश्चन देखिए लगा दिए हैं। सिर्फ अंग्रेजी बोलने वाले क्या होंगे, कुल में से छब्बीस सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो कुल में से छब्बीस सब्ट्रैक्ट अगर मैंने कर दिए, कुल सत्तर थे और उसमें से छब्बीस सब्ट्रैक्ट कर दिए, छब्बीस क्या थे वो देख लीजिए। छब्बीस क्या थे, छब्बीस परसेंट वो थे जो केवल फ्रेंच बोल सकते थे। तो वहाँ से क्या पता चल गया हमको, हमको अंग्रेजी जो बोलने वाले सिर्फ पता चल गया। उसके बाद पूछा सिर्फ फ्रेंच बोलने वाले, तो उससे क्या करिए, अंग्रेजी बोलने वाले घटा दीजिए। लास्ट में पूछा अंग्रेजी और फ्रेंच दोनों बोलने वाले, तो बावन और छब्बीस का टोटल कितना निकल रहा था, अठहत्तर। तो यहाँ पे अंग्रेजी फ्रेंच टोटल अठहत्तर निकल रहा था, उसमें सत्तर व्यक्ति ही थे, तो जो आठ एक्स्ट्रा थे वही क्या होंगे, दोनों बोलने वाले, तो इसका आंसर आठ हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके ntpc अट्ठाईस तीन दो हज़ार सोलह के थर्ड शिफ्ट में पूछे गए मैथ्स के कुछ क्वेश्चन आपके सामने मैंने वीडियोज़ में दिए हैं। इसी तरीके से मैं पचास Practice set आपको ntpc के प्रोवाइड कराऊंगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है, किसी तरीके की वीडियो में कमी आती है, देखिए ज़्यादा डिजिटल तो वीडियोज़ नहीं होते हैं मेरे, क्योंकि नॉर्मल मैं वीडियो बनाता हूँ, बट आपको जो जानकारी मिलती है वो पूरी मैं दे देता हूँ। देखिए मैथ्स का अगर आप पाँच दस क्वेश्चन लेकर बैठ रहे हैं और किसी चैनल पे आप एक एक घंटे डेढ़ डेढ़ घंटे में वो पाँच दस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो उसमें कहीं तक आपका ही लॉस है। आप स्पीड में क्वेश्चंस देखिए, जल्दी से जल्दी क्वेश्चन खुद से करिए और तो आपका जो है ज़्यादा प्रैक्टिस होगी। बाकी आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो पे कमेंट किया करिए और लाइक किया करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करिए और channel ko subscribe krlijiye अगर अभी तक नहीं किया है, bell icon को प्रेस कर लीजिए जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाया करे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।